नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ravinder Singh. स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ravinder Singh the helping hand पर। आज दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं Fundamental Rights को लेकर। अब Fundamental Rights जो होते हैं दोस्तों, आप सभी को पता है कि इन्हें हिंदी में मौलिक अधिकार भी कहा जाता है दोस्तों, मौलिक अधिकार भी कहा जाता है। ये आर्टिकल्स 12 से लेकर 35 तक हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। Fundamental Rights या मौलिक अधिकार को मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, संविधान का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। अब ये मैग्ना कार्टा क्या चीज़ होती है? मैग्ना कार्टा दोस्तों एक साइंड लेटर या एक डॉक्यूमेंट होता है किसी राजा या किसी रानी के द्वारा साइन किया हुआ या एक सम्राट द्वारा हस्ताक्षरित पत्र या दस्तावेज होता है। आपको पता ही होगा दोस्तों, बाल गंगाधर तिलक जो कि बहुत ज़्यादा एक बहुत बड़े नेता हुए हैं, वो राजनेता वाले नेता नहीं दोस्तों, एक बहुत बड़े लीडर बन के उभरे थे 1905 के आंदोलन में, बंगाल का जो आंदोलन हुआ था। अब इसमें आंदोलन क्यों हुआ था? क्योंकि जो बंगाल था दोस्तों, बंगाल प्रोविंस था, इसको दो हिस्सों में बांट दिया था अंग्रेज़ों ने। वेस्ट बंगाल हिंदुओं के हिस्से में आया था और ईस्ट बंगाल मुसलमानों के हिस्से में आया था, क्योंकि वहाँ पर मुस्लिम आबादी ज़्यादा थी। तो यहाँ पर बंग भंग आंदोलन हुआ था जो कि बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय ने और बिपिन चंद्र पाल जी ने किया था। यहाँ पर तिलक ने एक freedom is my birth right and I shall have it, ये स्लोगन, ये नारा भी दिया था दोस्तों। ये बहुत फेमस नारा है कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। ये नारा बहुत फेमस है दोस्तों। यही नारा चंद्रशेखर आज़ाद भी लगाते थे कि मैं आज़ाद हूँ और आज़ाद ही रहूँगा, आज़ाद ही मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। फिर 1928 में दोस्तों क्या हुआ, मोतीलाल नेहरू जो कि जवाहरलाल नेहरू जी के पिताजी थे, वह एक रिपोर्ट पेश करते हैं, वह एक रिपोर्ट पेश करते हैं जो कि Fundamental Rights पर आधारित थी। इस रिपोर्ट में बिल ऑफ राइट्स के बारे में ही लिखा था, जिसकी फाइनल रिपोर्ट पर मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, सप्रू साहब ने सबने साइन किए थे। ये रिपोर्ट बहुत ही अच्छी थी, इसमें Fundamental Rights को लेकर बातें हुई थी। अब बात करते हैं important articles की, लेकिन उससे पहले हम ये जानेंगे दोस्तों कि जो Fundamental Rights हैं वो जस्टिशिएबल होते हैं। जस्टिशिएबल का मतलब होता है कि यदि आपके अधिकारों का हनन होता है तो आप कोर्ट के थ्रू अपने बात को रखेंगे और अपना अधिकारों के लिए लड़ेंगे, आपको मौलिक अधिकार प्रदान किया जाएगा, जैसे कि मैंने शुरुआत में ही बताया।
अब ये जो स्टेट है, यानी कि जो भी गवर्नमेंट सिस्टम है दोस्तों, ये आपको Fundamental Rights प्रोवाइड करती हैं। अब ये स्टेट से मतलब क्या है? स्टेट से मतलब है दोस्तों हमारी, हमारा सरकारी तंत्र, हमारी गवर्नमेंट सिस्टम। राज्य मौलिक अधिकार प्रदान करेगा, इसके बारे में बात कर चुके हैं। अब आता है, ये एक important आर्टिकल है, इसके बारे में पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि आर्टिकल 368 में लिखा है प्रोसीजर टू अमेंड, यानी कि कोई भी अमेंडमेंट किया जाता था अगर वो कानून Fundamental Rights के खिलाफ है, अगर वह कानून Fundamental Rights के खिलाफ है तो वह अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहलाएगा। ऐसा कोई भी लॉ जो आपके Fundamental Rights को इन्फ्रिंज करता है, ऐसा कानून, ऐसा लॉ अनकॉन्स्टिट्यूशनल या असंवैधानिक ठहरा दिया जाएगा और वह नल एंड वॉइड हो जाएगा। तो जब इंदिरा गांधी की सरकार ने चौबीसवां संशोधन पास किया तो दोस्तों मैंने बताया था कि 368 का लेना देना 13 से नहीं रहा और 13 का लेना देना 368 से नहीं रहा, ऐसा संशोधन कर दिया गया था। क्योंकि जो भी कानून आता था, बनता था, उसका 13 का हवाला और उन्नीस एक का हवाला देके उसको रोक दिया जाता था। मैंने बताया 1950 में लैंड रिफॉर्म्स करना चाहती थी सरकार, 1950 के बाद जो इलेक्शन हुए और नेहरू सरकार लैंड रिफॉर्म्स लाना चाहती थी, उसके बाद इंदिरा गांधी सरकार भी लैंड रिफॉर्म्स लाना चाहती थी। तो इस चीज़ को लेकर हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया, गोलकनाथ केस हुआ था, बहुत फेमस केस था वो। Fundamental Rights जो थे दोस्तों वो अर्लियर यानी कि सबसे पहले सात थे दोस्तों, सेवन थे नंबर्स में, लेकिन आज उनकी गिनती सिक्स ही रह गई है, एक हटा दिया गया है। इसके बारे में हमने पिछली बार बात की थी, आगे भी डिस्कस करेंगे। तो राइट टू इक्वालिटी, ये था समानता का अधिकार। समानता का अधिकार के बारे में 14 से 18 के बीच में लिखा गया है दोस्तों। आर्टिकल 15 के ऊपर एक पिक्चर भी आई थी पिछले से पिछले साल, कुछ ए, दो, दो तीन साल पहले की पिक्चर भी आई थी आर्टिकल 15। आर्टिकल 15 में ये कहा गया था, ये दिखाया गया था कि आप किसी भी व्यक्ति को उसके जात के आधार पर, उसके धर्म के आधार पर, उसके जेंडर के आधार पर, उसके स्किन कलर के आधार पर आप उसे डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते, ये कानूनन जुर्म है। फिर आप देखेंगे अगला है स्वतंत्रता का अधिकार, जिसे राइट टू फ्रीडम भी कहते हैं। ये आर्टिकल 19 से लेकर 22 का इसमें लिखा हुआ है, इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 21 और 21 ए, दो आर्टिकल इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आर्टिकल 21 जो होता है वो कहता है right to life and liberty, और इसी के अंतर्गत आता है 21 ए जो कि कहता है आपका राइट टू एजुकेशन को। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन यानी कि शोषण के खिलाफ अधिकार। आप देखते होंगे बहुत सारे ढाबों पर छोटे-छोटे बच्चे काम करते हैं, किसी फैक्ट्रीज में बहुत सारे छोटे-छोटे बच्चे काम करते हैं, चौदह-चौदह साल के कम उम्र के बच्चे काम करते हैं, या किसी के घर में कोई छोटा बच्चा काम करता है तो उसका शोषण किया जा रहा है दोस्तों। 6 से 14 साल की उम्र आपको सरकार ने पढ़ने के लिए रखी है कि सभी को, कि सभी को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन देना ज़रूरी है छः से चौदह साल के बीच में। वो कम से कम बच्चा इतना तो जान ले कि क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या दुनिया में चलता है, वो कुछ तो जान ले। अगर आप उसे जानने ही नहीं देने दोगे, आप उसे कुछ करने ही नहीं दोगे और आप उसे अपना काम निकलवाते रहोगे तो वह भी एक गलत बात है। तो आर्टिकल तेईस और आर्टिकल चौबीस में इसके बारे में लिखा हुआ है। इन सभी आर्टिकल्स के बारे में दोस्तों हम बहुत डिटेल में आगे पढ़ेंगे। अभी के लिए एक ओवरव्यू ले लेते हैं। राइट फॉर रिलीजियस फ्रीडम यानी कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। आपको पता है भारत देश में बहुत सारे धर्म हैं और हमें भारत का संविधान ये आज़ादी देता है कि हम किसी भी धर्म को प्रोफेस कर सकते हैं, मान सकते हैं। आपने देखा होगा जो सिख कौम होती है, उन्हें दोस्तों किरपान रखने का अधिकार है। किरपान एक छोटी सी डैगर होती है जो सिख लोग अपने साथ रखते हैं। और आपको पता ही होगा सिख लोग जो हैं वो हेलमेट नहीं पहनते बिकॉज़ वो टर्बन पहनते हैं। ठीक है, तो ये उनका अधिकार है, ये उनका रिलीजियस राइट है। फिर बात करते हैं कल्चरल और एजुकेशनल राइट्स की, सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार। इसके बारे में आर्टिकल 29 से 30 में लिखा हुआ है। और माफ़ कीजिएगा, रिलीजियस फ्रीडम के आर्टिकल बताना भूल गया था दोस्तों, तो यह है आपके 25 से 28 तक। कल्चरल और एजुकेशनल राइट यानी शिक्षा का अधिकार। शिक्षा का अधिकार अभी बताया कि मैंने 6 से लेकर 14 साल के जो उम्र के बच्चे हैं इनको फ्री और कंपलसरी एजुकेशन देना ज़रूरी है। फिर है सांस्कृतिक। सांस्कृतिक यानी कि ऐसा कोई भी आ, कोई भी व्यक्ति आपको आपके कल्चर को फॉलो करने से नहीं रोक सकता। आपकी संस्कृति को भुलाने के लिए आपको कोई भी मजबूर नहीं कर सकता दोस्तों। फिर है आपका कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 32 बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आर्टिकल 32 ही एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा अधिकार है हमारा जो हमें अलग-अलग मुसीबतों से बचाता है। आर्टिकल 33 की बात करते हैं दोस्तों। आपको पता ही होगा कि जो भी आर्म्ड फोर्सेस होती हैं, जितने भी पैरामिलिट्री फोर्सेस होती हैं, पुलिस होती है या इंटेलिजेंस एजेंसीज होती हैं जिसके अंदर आईबी, रॉ ये सब आते हैं दोस्तों, तो इन सभी लोगों का कोई फंडामेंटल राइट नहीं होता जब तक कि ये लोग सर्विस में हैं। अब यहाँ पर दो टर्म्स आती हैं, on duty, off duty. On duty एक ऑफिसर का कोई फंडामेंटल राइट नहीं होगा, ऑफ ड्यूटी वह एक सिविलियन है और सिविलियन के फंडामेंटल राइट्स होते हैं। लेकिन अगर वह सर्विस कर रहा है, सर्विस में है, तो उसका कोई भी फंडामेंटल राइट नहीं होगा दोस्तों। आर्टिकल 34 की बात करें तो ये मिलिट्री रूल है और मार्शल लॉ है, या इसको आप मार्शल लॉ भी कह सकते हैं। मिलिट्री रूल आपने कई बार सुना होगा कि कई लोग कहते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर में सेना बहुत अत्याचार कर रही है, बहुत ही बुरा हाल है। ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, ये सब मनगढ़ंत बातें हैं। सेना हमेशा आपकी सेना हमेशा आपकी सेवा के लिए हाजिर रहती है। सेना हमेशा आपकी सेवा के लिए हाजिर रहती है। अपनी जान पर खेलकर आप लोगों को बचाती है। एक बार नहीं, हर बार। हर बार अपनी जान पर खेलकर आपको बचाती है। ये बॉर्डर पर खड़े होते हैं तो हम चैन की नींद सोते हैं। तो एक दिल से सैल्यूट सभी पुलिस अधिकारी, सभी military officers, paramilitary forces, armed forces, सभी को दिल से सैल्यूट है। आर्टिकल 35 की बात करें तो इसमें इंडियन पार्लियामेंट को ही अधिकार है Fundamental Rights को लेकर कानून बनाने का, और किसी अथॉरिटी के पास, किसी के पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो Fundamental Rights को लेकर कानून बनाए। अब कानून बनाएंगे तो वो लोगों को ध्यान में रख के बनाएंगे कि उनकी क्या-क्या बुनियादी ज़रूरतें हैं। फिर था राइट टू प्रॉपर्टी, मैंने बताया कि ये पहले नंबर में सात थे, अब छः ही रह गए हैं दोस्तों। तो पहले उन्नीस एक एफ हुआ करता था दोस्तों, जिसे लिमिट करके इकतीस ए में डाल दिया गया, लिमिट करके इकतीस ए में डाल दिया गया और उस फिर उसे वहाँ से हटाकर भी तीन सौ ए में शिफ्ट कर दिया। अब ये सिविल राइट हो गया है। Now it is no more a fundamental right, now it is a civil right. हाँ, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज यानी कि संवैधानिक उपचार का अधिकार, इसे आर्टिकल 32 भी कहते हैं। अब जो सुप्रीम कोर्ट है और हाई कोर्ट है, इनके पास पावर है पांच रिट्स को इशू करने की। अब वो क्या-क्या है देख लेते हैं दोस्तों। सबसे पहला है हैबियस कॉर्पस, यानी कि to have the body. To have the body का मतलब क्या होता है जानते हैं दोस्तों। मान लीजिए आपको किसी, किसी भी इलीगल तरीके से आपको डिटेन कर लिया गया है, पुलिस ने डिटेन किया है या सेना ने डिटेन किया है, किसी ने भी डिटेन किया है दोस्तों, तो आपको 24 घंटे के अंदर अंदर आपको पेश किया जाएगा मजिस्ट्रेट के सामने। ये आपका अधिकार है। अगर ऐसा नहीं होता है तो कोर्ट जो है वो हैबियस कॉर्पस रिट जारी करेगी और आपको समन करेगी कोर्ट में, और आपको पेश करना होगा जिस भी अथॉरिटी ने आपको डिटेन किया है। ये हैबियस कॉर्पस जो रिट है दोस्तों, पब्लिक और प्राइवेट दोनों ही अथॉरिटी पर लागू होती हैं, यानी कि ये सरता-, सरकारी और गैर सरकारी दोनों ही अथॉरिटीज़ पर लागू होती है हैबियस कॉर्पस, और ये बाकी चार सिर्फ और सिर्फ पब्लिक अथॉरिटी पर लागू होती हैं। यहाँ पर ये जानने वाली बात है, ये दोनों पर होती है, पब्लिक और प्राइवेट दोनों पर होती है, पब्लिक प्राइवेट दोनों पर होती है, और ये चारों बाकी के बचे हुए सिर्फ और सिर्फ पब्लिक अथॉरिटी पर लागू होती है दोस्तों, पब्लिक अथॉरिटी पर लागू होती है। मैंडमस, मैंडमस क्या है दोस्तों? We command. आपने देखा होगा कि कई बारी कोई, अ, कोई भी बड़ी अदालत ये कहती है कि ये हम कमांड करते हैं, परम आदेश है, ये आपको मानना ही होगा। ठीक है, आप देखते हो कि कोई ऑफिसर अपना काम नहीं कर रहा है या कोई सरकारी कर्मचारी अपनी ड्यूटी से बच रहा है, अपना काम नहीं कर रहा है, समय नहीं दे रहा है काम में, तो उसके, उसको भी काम करवाने के लिए मैंडमस रिट जारी की जाती है कि हम परम आदेश है हमारा, ये आप इसे टाल नहीं सकते हैं। तो that is mandamus और ये भी पब्लिक अथॉरिटी पर लगता है। Now next is prohibition और टू फॉरबिड। आपने देखा होगा दोस्तों कि अगर किसी बड़ी अदालत ने कोई फैसला दिया है तो उसे निचली अदालत में चैलेंज करके कोई फैसला नहीं आ सकता, यानी कि छोटी अदालत बड़ी अदालत का फैसला नहीं बदल सकते, नहीं बदल सकते। तो वो ऐसा करने से बड़ी अदालत उनको रोकेगी, टू फॉरबिड करेगी। फिर है सर्टियोररी। सर्टियोररी का मतलब है टू बी इन्फॉर्म्ड। आपने देखा होगा कि कई केसेस में बहुत साल लग जाते हैं और पता नहीं उनका वर्डिक्ट आना आता है नहीं आता है, क्यों नहीं आ पाता है, किन्हीं कारणवश जब नहीं आ पाता है। ये भी विडंबना है दोस्तों, भारत देश में निर्भया रेप केस हुआ था जो जिसको आरोपियों को सज़ा मिलने में ही तकरीबन दोस्तों आठ साल लग गए। ये विडंबना है, ये कहीं ना कहीं हमारे जुडिशरी का इसमें कमज़ोरी झलकता है, जहाँ से हमें ये पता चलता है कि न्याय मिलने में देरी होती है। तो इसीलिए सरकार से कोई भी ऐसा काम कराने के लिए सर्टियोररी, यानी कि जो सरकार है वो ट्रांसफ़र करा लेगी किसी भी केस को छोटी अदालत से बड़ी अदालत में कि भैया आप मेरे पास लेकर आओ, ट्रांसफ़र करा लेगी इसको कि आप मेरे पास लेकर आओ, ट्रांसफ़र ऑफ केस, यानी कि छोटी अदालत से बड़ी अदालत में वो केस ट्रांसफ़र हो जाएगा। नेक्स्ट is क्यू वारंटो, यानी कि बाय व्हाट अथॉरिटी, यानी कि आपने जो भी किया है वो किसके कहने पर या किसके आदेश से किया है, यानी कि बाय व्हाट अथॉरिटी. आपको कोई भी काम हो गया ऐसा जिसमें कोर्ट ये पूछ सकती है कि ऐसा आपने किया तो किसके कहने पर किया और ऐसा क्यों किया, तो यह क्यू वारंटो, यानी कि आपको जवाब देना होगा सरकार को। ये चारों आपके पब्लिक अथॉरिटी पर लागू होती हैं और ये हेबियस कॉर्पस आपके पब्लिक और प्राइवेट दोनों अथॉरिटी पर लागू होती है दोस्तों।